विकास श्रीवास्तव, वही प्रश्न मेरा, कोई भी पार्टी हो, उसका नाम कोई हो, कोई नेता हो, देश में पिछड़े और दलित जिसके पक्ष में नहीं होंगे वो चुनाव नहीं जीत सकता, ना गाजियाबाद में ना गाजीपुर में। इस बात से सहमत हैं कि नहीं? और अगर चुनाव जीत रहा है तो ये फिर एनालिसिस फर्जी हो जाती है कि दलित और पिछड़े खिलाफ है। दलित और पिछड़ों के सक्रिय समर्थन के बिना कोई लोकसभा विधानसभा नहीं पहुंच सकता, कोई पार्टी सरकार में नहीं आ सकती। विकास श्रीवास्तव।
मोदी सरकार के दस वर्षीय कार्यकाल में एन सी आर बी के आंकड़े और सरकार के मंत्रियों ने स्वयं स्वीकार स्वीकार किया है कि पूरे देश में दलितों पर उत्पीड़न, पिछड़ों का, दलितों का पिछड़ों का जो उत्पीड़न है वो चार गुना बढ़ा है। आजादी की बात का सबसे बड़ा रिकॉर्ड है। दूसरा, रोहिणी आयोग हो चाहे वो जस्टिस राघवेंद्र कमेटी की चार सौ पन्ने की रिपोर्ट हो, पिछड़ों को जो संवैधानिक अधिकार मिलने की समीक्षा थी, सर्वेक्षण था, उसका खड़ा विरोध किया भारतीय जनता पार्टी ने। लगातार अति पिछड़े दलितों के स्वाभिमान सम्मान के साथ कुठाराघात हो रहा है, चाहे बहन बेटियां हो, चाहे युवा हो, चाहे वो बुजुर्ग हो, और उनके भविष्य की जितनी भी योजनाएं हैं उसमें छल छतंद किया गया है। अस्सी करोड़ लोगों को केवल उनके स्वाभिमान, सम्मान और संवैधानिक अधिकारों को छीनने के बाद केवल पांच किलो राशन की हैसियत में उनका रिकॉर्ड स्थापित करने का काम किया। वैश्विक स्तर पर भारत के दलितों और पिछड़ों का जितना अपमान मोदी सरकार ने किया आज तक नहीं है। इसलिए जिन लोगों ने इनको थोड़ा सा भी आशीर्वाद दिया था दो हज़ार उन्नीस में, इनके झूठ, इनके जुमलों पे, बड़े बड़े नारों और होर्डिंग पर प्रधानमंत्री के जो वक्तव्य थे उस पर जो प्रभावित हुए थे, उन्होंने अपने इन पिछले दस वर्ष के शासनकाल में पूरी तरह से नकार दिया है।
ठीक है, ठीक हाँ, ठीक है, ठीक है, ठीक है विकास, अब रुकना होगा, अब रुकना होगा, आगे बात, अब अब रुकना होगा।
न कभी दलित पिछड़ा इनके साथ था, ना है, ना अब आगे होगा।
आ रहे हैं राठी साहब, आपके पास आ रहे हैं। उन्नीस में दलित, विकास ने कहा उन्नीस में दलित पिछड़ों ने आशीर्वाद दिया, अब वो लोग इनके खिलाफ खड़े हो गए लाठी लेके। सरल भाषा में उसका अर्थ ये है। ठीक, चौबीस में भी चुनाव हुआ, महाराष्ट्र मध्य प्रदेश में दलित पिछड़ा नहीं है क्या? छत्तीसगढ़ में दलित पिछड़ा आदिवासी नहीं है क्या? राजस्थान में दलित पिछड़ा आदिवासी नहीं है क्या? वो वोट नहीं डालते? गजब कर रहे हो। अरे लाइन तो सही ले भैया, टिकट तो सही ट्रेन का पकड़ो। खैर चलो, आप कांग्रेस की मर्जी, <laughs> वो अगर यही टिकट लेके किसी ट्रेन में बैठना चाहती तो मेरी शुभकामना। विजय राठी, मैं फिर उसी सवाल पर आता हूं, दलित पिछड़े, इसका बड़ा शोर है कि भाई दलित और पिछड़े भाजपा के खिलाफ, हम मान लेते हैं। अभी लेटेस्ट जो चुनाव हुआ तीन राज्य का, मध्य प्रदेश, राजस्थान, छत्तीसगढ़, वहां का परिणाम क्या बता रहा? वहां दलित पिछड़े ने उन्हें वोट नहीं डाला क्या? विजय राठी।
मैं अमिताभ जी सवाल का जवाब देता हूँ, वहां डाला है, लेकिन अभी लोकसभा चुनाव चल रहे हैं, इनकी मैं बात कर रहा हूँ, वो पूर्ण रूप से विरोध में है, देखना इसी पे मैं आपकी जवाब दूंगा, लेकिन एक बार इनकी बात का जवाब दे दूं।
जी
अभी भाई साहब बीजेपी वाले बोल रहे थे कि हमारे समय में सरकार में जो बिजली के तार थे वो कपड़े सुखाने के काम आते थे। मैं अगर इनकी बात मान भी लूं तो अब तो तारों पे कपड़े नहीं सूखते, क्योंकि इनकी सरकार में लोगों के पास कपड़े बचे ही नहीं, खाली चड्डी बची है, उसे भी छीनने के चक्कर में। और दूसरा बता दूं, इन्हीं के मिनिस्टर थे पीयूष गोयल, उस समय पे जो इलेक्ट्रिसिटी मिनिस्टर थे, बावन हजार करोड़ का उत्तर प्रदेश में शिलान्यास करके गए थे। और दो प्लांट तो मैं भी बता रहा हूं, हरदुआगंज अलीगढ़ और घाटमपुर कानपुर, जो आपने रोक दिए। आपकी पोल, आपके जुमले अभी खुल जाएगी। एक प्लांट का नाम बताना अगर आप बिजली दे रहे हैं उत्तर प्रदेश में जो आपकी योगी सरकार ने लगाया, एक प्लांट का नाम बता के जाना इस पे, मेरा पूरा टाइम आप ले लो, ऐसे मत भागना और बात को घुमाना मत। एक बिजली का प्लांट बताओ, पावर प्लांट आपने डिस्ट्रीब्यूशन, प्रोडक्शन, ट्रांसमिशन कुछ किया उत्तर प्रदेश में?
जी ठीक है,
बोलना कहां से बिजली लाए तुम? बीजेपी के दफ्तर में बिजली बन रही है या आर एस एस वालों के दफ्तर में बिजली बनती है या नेताओं के घर में बिजली बनती है? बताओ कहां से आ रही है उत्तर प्रदेश? इतना बता दो कितनी उसको जरूरत है और कितनी कैपेसिटी और कितनी आप पूरी कर रहे हैं। हमारी सरकार के टाइम पे कितनी थी, कितनी की हमने?
ठीक है राठी साहब, ठीक ठीक है,
अट्ठारह हजार छब्बीस हजार मेगावाट छोड़ी थी हमने, तीस हजार की जरूरत है आपको, चार हजार मेगावाट नहीं कर पाए।
ठीक है भाई, बिल्कुल ठीक। आलोक वर्मा, समाजवादी पार्टी पूछ रही है, समाजवादी पार्टी पूछ रही है कि बिजली का एक भी प्लांट आपने लगाया हो तो उसका नाम मत बताओ, नहीं तो क्या आपके दफ्तर से बिजली आती है?
आलोक वर्मा जी से सवाल पूछ लो,
ये उनका प्रश्न है, इसका उत्तर जरूर दीजिएगा। लेकिन मेरा प्रश्न वहीं खड़ा था, मैं इस तरह के प्रलाप में कैसे शामिल कर लूं खुद को कि जहां अभी चुनाव होके चुका, जहां दलित और पिछड़ों ने अपने मताधिकार का इस्तेमाल किया, छत्तीसगढ़ जैसा राज्य, आदिवासी बहुल राज्य, क्या वहां बता दे वो छोड़ो तुम चुनाव, अब की हो रहा दलित पिछड़ा सब खिलाफ है, महिला और युवा और सब, तब तो आपके लिए मुझे लगता है कि ये दुस्वप्न साबित होगा चुनाव, दो चार सीट भी नहीं आएंगी आलोक जी। जब दलित, पिछड़ा, महिला, अल्पसंख्यक, युवा और किसान छह लोग खिलाफ हैं, तो इसके बाद बचता कौन है वोट देने वाला? आलोक वर्मा।
साहब ये तो लगातार हम बता रहे हैं कि हमारे साथ कौन है और कौन नहीं है। चौदह, सत्रह, उन्नीस, बाईस, कोई भी गंवई इलेक्शन, कोई भी शहरी इलेक्शन, नौजवानों ने हमको वोट दिया, महिलाओं ने हमको वोट दिया, मुसलमानों ने हमको वोट दिया, सभी जातियों ने हमको वोट दिया, वो चाहे अगड़े हो, चाहे पिछड़े हो, चाहे दलित हो। आज भारतीय जनता पार्टी की पहचान यही तो है कि इसमें कि कोई कोई एक वर्ग समूह के नहीं कह सकता कि भारतीय जनता पार्टी के ऊपर उसका साया है। कोई भी जाति हो, कोई भी धर्म हो, भारतीय जनता पार्टी के साथ खड़ा है। और भारतीय जनता पार्टी इसलिए आगे बढ़ रही है साहब क्योंकि हम नए तरीके से सोचते हैं। अभी हमारे साहब कह रहे थे बिजली, अरे साहब अपने घर चले जाइए, अपने गांव चले जाइए, अगर आपके घर में लट्टू चमक रहा है तो बीजेपी ने कुछ किया होगा ना साहब।
बिजली का प्लांट कहाँ लगा बिजली का प्लांट कहाँ लगा है? बिजली के प्लांट का नाम तो बताओ, बिजली के प्लांट का नाम तो बताओ, एक पावर प्लांट बताओ, क्रिटिकल थर्मल पावर प्लांट बना दीजिए, क्रिटिकल पावर प्लांट एक लगाया हो आपने?
अरे साहब हमने बिजली के खंभे भी सही किए, पुरानी पुराने जहां से जहां से बिजली पैदा कर होती थी वहां की व्यवस्था भी सही की, और साथ में सूरज की रोशनी का भी कैसे उपयोग हो सकता है इस पर भी हमने काम किया है।
हमने लगाए चार चार जगह।
इसमें विजन की जरूरत होती है।
पावर प्लांट कहाँ लगाया? एक नाम तो बताओ, एक जगह का नाम, एक जगह का नाम।
वो मोदी जी के पास ये विजन है, ये अखिलेश जी के पास ये विजन न कभी था न कभी रहा।
अमिताभ जी, अमिताभ जी एक नाम पूछे इनसे, एक नाम, एक नाम, एक पावर प्लांट।
उनके पास तो गढ़ बनाने का विजन था, गुंडों का सहारा लेने का विजन था।
तुम झूठे हो, तुम्हारे जुमले हैं, तुम दूसरे का काम, राम का नाम अखिलेश का काम, राम का नाम अखिलेश का काम, राम का नाम अखिलेश का काम, इसी के सहारे तुम उत्तर प्रदेश में जीते।
प्रयागराज में कैसे एक गुंडे को खड़ा करें, मऊ में आजमगढ़ में कैसे गुंडा खड़ा करें, बरेली और आसपास कैसे तीसरा गुंडा खड़ा करें, मेरठ के आसपास कैसे दूसरा गुंडा खड़ा करें, ये आपका विजन था। हमने जनता को लिया, नए हमने काम किया, कैसे बनाई जाती है।
राम का नाम अखिलेश का काम। एक पावर प्लांट, एक पावर प्लांट का नाम, एक यूनिवर्सिटी का नाम, एक पावर प्लांट, एक यूनिवर्सिटी, एक डिग्री कॉलेज, एक स्कूल आपने बनाया हो, लोगों को नौकरी दी हो जिसमें पेपर लीक ना हुआ हो।
आज आज पूरब से पश्चिम तक, उत्तर से दक्षिण तक आपके पास शानदार बसें हैं, वहां से वाली सड़कें हैं, शानदार रेलें हैं, शानदार बसें हैं।
एक पावर प्लांट का नाम बताओ, एक यूनिवर्सिटी का नाम बताओ, एक ऐसी नौकरी जो कोर्ट में ना
तो मेरे साहब, मेरे साहब, पावर
ठीक
गई हो जिसका पेपर लीक ना हो उसका नाम
पाँच
ठीक
बताओ।
आगे बढ़ गए।
एक एक पावर प्लांट का नाम बताओ ना, बिजली का प्रोडक्शन किया हो आपने, बताओ कहां से बिजली लाते हो आप, बताओ ना कितनी कैपेसिटी है उत्तर प्रदेश को, कितनी बिजली की जरूरत है, बताओ।
आज हम कि आपका बिजली का बिजली का बिल आ रहा है, बिजली बिल कितना आ रहा है, जीरो आ रहा है।
एक पेपर जो पेपर लीक ना हुआ, एक पेपर जो लीक ना हुआ हो, बताओ कितने लोगों ने आत्महत्या की, कितने लोग इलाहाबाद में तैयारी कर रहे हैं।
मैं कहा देखिए साहब, आपको हकीकत पता चलेगी। आप जाइए जहाँ आप लूट मचाते थे, जहाँ आप कोयला चोरी करते थे, जहाँ आपके आदमी कोयला चोरी करते थे, जहाँ की
दरोगा का पेपर आउट, सिपाही का पेपर आउट, ट्यूबवेल ऑपरेटर का पेपर आउट, बारहवीं का पेपर आउट, दसवीं का पेपर आउट, सिपाही का पेपर आउट, दरोगा का पेपर आउट, टीचर का पेपर आउट, टी ई टी का पेपर आउट, सी टी ई टी का पेपर आउट, आर एफ सी का पेपर आउट, एस एस सी के पेपर आउट, यू पी बोर्ड के आउट, सी बी एस ई के आउट, आर ओ का पेपर आउट, जितने पेपर हुए सारे पेपर आउट।
है और हो सकता समय में किस जरूरत है, किस तरीके से हर घर का हम जीरो कर सकते हैं। भारतीय जनता पर काम किया
देश देश संविधान से चलेगा और सीट मांग रहे हो चार सौ, देश का संविधान बदलोगे?
आप जमीन पर उतर के अपने हालात दिखाने पड़ेंगे। समाजवादी पार्टी ने देख लिया, देख लिया साहब, दो हजार दो हजार बारह से पांच साल मौका मिला।
दलित बिजली अखिलेश का काम और राम का नाम, अखिलेश का काम और राम का नाम, मुंह में राम और बगल में छुरी, ये काम है आपका।
हाँ, अब हमको सरकार नहीं चाहिए,
एक बिजली घर का नाम बताओ आपने लगाया हो, एक बिजली घर का नाम, बिजली कहां से देते हैं उत्तर प्रदेश वाले बताओ, बताओ इतनी महंगी बिजली क्यों है?
हमको गुंडों की सरकार नहीं चाहिए, लुटेरों की सरकार नहीं चाहिए।
हमारे समय में चार हजार में बिजली का कनेक्शन लगता था, आपके टाइम में एक लाख रुपए में किसान बिजली का कनेक्शन लेता है।
भैया
बताओ ये इतना महंगा कैसे है?
आप, आप अरे तो आप आदमी जरा
कब हमें महंगाई से निजात मिलेगी? बताओ गन्ने की पर्चियां क्यों नहीं आ रही, गन्ने का दाम क्यों नहीं मिल रहा किसान को, फसल का दाम क्यों नहीं मिल रहा? उनकी खाद की बोरी में से दस किलो चुरा लिया।
फैक्ट्री खुल गई,
किसानों के हत्यारे, युवाओं के हत्यारों, दलित और पिछड़ों के विरोधी, इस बार तुम्हें सरकार पलट देगी, सरकार को इससे जनता पलट देगी।
बिजली की फैक्ट्री खुल गई। शहरों में जाइए, शहरों में जाइए और देखिए कैसे बिजली की फैक्ट्री खुल गई है।
बिजली घर का नाम बताओ ना।
नदियों के किनारे कैसे बिजली की फैक्ट्री खुल गई है।
तुमने कहा तारों पे कपड़े सूखते थे, तुमने लोगों के पास चड्डी छोड़ दी, कपड़े छीन लिए लोगों के, लोगों को मरने के लिए छोड़ दिया।
ठीक है, दोनों लोगों की बात आगे आगे आगे, अब अब ये थित रही है, ठीक है, दोनों को रोक दीजिए, दोनों की आवाज रोक दीजिए, हो गए हो गए, आगे आगे भाई आगे, राठी साहब आगे, काफी हो गए, अभी तो चार जून तक चर्चा चलेगी, आगे बात अच्छे से आगे, अब ठीक है ना।
बिजली घर का नाम बताओ, एक एक यूनिवर्सिटी का नाम बताओ।